ये स्क्रीन पर आपको दिख रहा है ना, कह रहा किसी पार्क में एक फिसलन पट्टी बनी हुई है। फिसलन पट्टी मतलब स्लाइड। आ, पहले तो आप फिसलन पट्टी समझ लो ये है क्या, इसके बारे में नहीं समझोगे तो क्वेश्चन कैसे आएगा, है ना। ये फिसलन पट्टी किस जानवर का नाम है, देखो देख लो भाई, जल्दी दिखा दो। किसी पार्क में क्या है, एक फिसलन पट्टी बनी है, जो ये बचवा देखो मजा ले रहा है ना, ये इसी को क्या बोलते हैं, फिसलन पट्टी, जिस पे लोग बैठते हैं नीचे को घसक के चले जाते हैं रगड़ के, समझ रहे हो ना। अगर यही सड़क वड़क पे रगड़ोगे तो गड़बड़ हो जाएगा। इसी को क्या बोलते हैं, फिसलन पट्टी। तो ऊपर से बच्चे बैठते हैं, नीचे को सरक के आते हैं, समझ गए। अब क्वेश्चन पे चलो। पार्क में क्या है, फिसलन पट्टी बनी है, और उस फिसलन पट्टी के बारे में कह क्या रहा है क्वेश्चन में, देखो कह रहा है इसकी पार्श्वीय दीवारों यानी साइड वाल जो बगल बगल हैं में से एक दीवार पर किसी रंग में आ, से पेंट किया गया है और उस पर पार्क को हरा भरा और साफ रखिए ये लिखा है। यानी एक दीवार को पेंट करके पार्क को हरा भरा और साफ लिखिए रखिए ऐसा लिखा गया है। तो यदि इस दीवार की बीमाएं 15 मीटर, 11 मीटर और 6 मीटर हैं तो रंग से पेंट हुए भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। समझ रहे हो ना, ये फिसलन पट्टी वो है जहां 11 मीटर लिखा है, ऐसे लोग फिसलते हैं, लेकिन जो दीवार है बगल की, भाई फिसलन पट्टी हवा में तो बनी नहीं है, कुछ बना होगा अगल बगल दीवार वगैरह ना, उसी के सहारे बनी है। तो वो आपको दिखाया गया चित्र में, क्वेश्चन में आप देख लो। तो इसको हम लोग क्या करेंगे बाबू, हम लोग क्या करेंगे भैया, सीधा सीधा सा एक नॉर्मल सा आप बना देंगे, क्या त्रिभुज बना देंगे जैसे आपको बना है। देखो इसको फट से त्रिभुज बनाओ, चित्र को सोच समझ के बनाना पड़ता है। देखो बन गया, ठीक है। ये क्या है बाबू आपका, ये फिसलन पट्टी है, ऐसे लोग सरक रहे हैं, और ये उसके नीचे पंद्रह सेंटीमीटर, पंद्रह मीटर लंबाई है, इधर ग्यारह है, इधर छह मीटर है। तो इस पूरे का हमें एरिया निकालना जितना ये ये रंगा गया पूरा पूरा, ठीक है, त्रिभुज का एक प्रकार से। तो सबसे पहले हम अर्ध परिमाप निकालेंगे। यहाँ पर लिखेंगे दीवार का अर्ध परिमाप, लिख लो दीवार का अर्ध परिमाप या semi perimeter equal A plus B plus C upon two. A का मान रख लो पंद्रह ग्यारह छः बटा दो, सबको जोड़ोगे बत्तीस बटा दो बराबर सोलह मीटर आएगा। कितना आएगा, सोलह मीटर। इसमें किसी को कोई डाउट नहीं। अब लिखो अतः दीवार का क्षेत्रफल, दीवार का क्षेत्रफल क्या होगा, लगा दो आपका जो भी फार्मूला है, S minus A, S minus B, S minus C.
हाँ? यस का मान सोलह आया है तो सोलह माइनस ए का मान कितना है, इसको मान लो ग्यारह, बी का मान कितना है, बी का मान भाई इसको मान लो, तीन भुजा है कोई भी मान लो आप, और तीसरी भुजा पंद्रह। इनका क्या करना है बाबू भैया, हल कर लो। सोलह, सोलह में से ग्यारह जाएगा पाँच, इसमें से छः जाएगा ये दस, ये एक। इनका वर्गमूल निकालना है। देखो इसका वर्गमूल तो आराम से निकल जाएगा, आ, इसका हमें क्या करना पड़ेगा, वर्गमूल करना पड़ेगा। पहले समझ लो, सोलह को हम चार गुणे चार लिख सकते हैं, ठीक है। ये पाँच ऐसे रहेगा, दस को हम पाँच गुणा दो लिख सकते हैं, एक को ऐसे रहने देंगे, समझना। दस को हमने क्या किया, दस को हमने दो गुणे पाँच या पाँच गुणे दो लिख दिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं किसी को। चलो अब देखो बाबू, ये जोड़ा बन गया, ये जोड़ा बन गया आपका, चार एक एक पाँच बाहर निकल जाएगा, चार पंचे बीस, आप लिख भी सकते हो चार गुणे पाँच, ये अंडर रूट दो अंदर में रहेगा क्योंकि इसका कोई जोड़ा नहीं बन रहा है, है ना। फाइनल में बीस अंडर रूट दो, ये क्या आ गया आपका, इसका क्षेत्रफल आ गया। यहाँ पे मीटर स्क्वायर लगाना नहीं भूलना, ये हो गया आंसर, ठीक है। किसी को कोई डाउट है तो कमेंट करिए। बिल्कुल अच्छे समझ में आ गया ना, बिल्कुल टेंशन मत लीजिए। इस तरह की क्लासें आप देख सकते हैं PVRstudy इलाहाबाद चैनल पर रोज शाम को छः बजे, और PVRstudy ग्रुप चैनल पर, PVRstudy सॉरी 3.0 चैनल पर, चैनल नंबर तीन पर सुबह आठ बजे से अभी टाइम है। हो सकता है टाइम अगर बदला जाए तो नीचे नंबर चल रहे हैं, उन पर संपर्क करिएगा। और हाँ, PVRstudy की जो नाइन टेंथ की सारी मैथ है उसे पूरा पाने के लिए आप PVRstudy को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई होगी, या टेलीग्राम पे PVRstudy class nine and ten search करो, मिल जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत thank you, जय हिंद।